तो मैं आपको बता रहा हूं, Magnitive field की Magnitive field होता और Generative की होता है Magnitive field के Generate होई के reason क्या है तो the reason of generation of Magnitive field is due to the motion of charge अगर कोई charge stationary ही है, तो वो क्या करता है ये एक charge है positive और positive charge stationary position में electric field generate रहें सेरफ ये आपको बता है हम Electro-Static chapter में बढ़ चुगे है Every positive charge in stationary position will generate an electric field Positive charge की electric field lines बहाँ निकलती है perpendicular-outward इस तरह ये रहे Positive charge की electric field lines बहाँ निकलती है perpendicular-outward और अगर Negative charge होता तो पता? Inverse Inverse, perpendicular ये इस तेंस निदे चार्ज अजिलना शुगरतेगा इस तेरह इस निदे मोशन जीरो है तो तो ये आइस्पस जरू निदे रहें जरू लेगिन अगर इस निदे चार्च अनल शुदू गरतेगा तो वो कितना magnetic field generate करेगा, वो यहां पर discuss करना शाहता है, एक बात तो ध्यान रखिए, जब भी कोई charge particle motion करने लगता है, तो वो magnetic field generate करता है, और जब कोई charge particle stationary होता है, तो केवल electric field generate करना है, तो मुझे बताइए, अगर यह charge चन्दा शुरू करेगा, V-velocity के साथ, तो इसका magnetic field म पहले तो खतम आजाएगा, तो इस stationary position में electric field तो खतम, नहीं, that will still exist, वो तो exist करेगा लहीं, apart from the electric field, a magnetic field will also be generated, उसको आखतम नहीं कर सकते, clear, अच्छा, यहां पर सम्मा आगिया, Magnetic field का symbol क्या होता है, वो भी देख लेते हैं, Magnetic field is genoted by B, चुकि वेक्टर quantity है, तो वेक्टर कनिशान लगाते हैं उसको, इसकी unit जे होती है, वो होती है, जब मिट्टी बढ़ने के लिए बढ़तान होता है, तो क्या होती है, मजदूर जो लेते हैं, तसला, तसकी unit तसला ही ह बस पुरा सा इसमाल हो चेंज, तसला, तसला, इस साथ याद रखो होगे, Magnetic field जमीन से ही प्रादा होता है, मिट्टी से ही, अर्थ के अंदर ही Magnetic field है उसको, तो ही साथ याद रखे, तसला, मिट्टी को बढ़ने का पटन तसला, Magnetic field को बढ़ने की unit, तसला, तसला, अंगर Light को, Light जो होती है, Light, इसको Electromagnetic क्यों कहते है, Electromagnetic wire, सोचो आप, इतना, Physics कि इतनी सुन्दर सजेक्ट देगी, Physics को छुटने ही बोलती है, साब बताती है रिकुर, Electromagnetic wire कहते है, Light को, because Electromagnetic बता है, इसमें, Electric field ही होता है, Magnetic field ही होता है, और दोना, बसमें, पर्वेंट निक बढ कहा है, यानि के Light के इंदर, stationary charge की property ही होती है, और moving charge इंदर moving charge की property ही होती है, यह दान दोना केसा है अभी तक तो आपने याद कर रखा है बस लाइट की स्पीड इपनी हो कि यह कहां सा आया यह हम देखें तो मैंने अपत क्या आपना है इस एक्चर में सबसे पहली वास सुन लीजे दुबार एक बार एक बार रिपीड करते हैं अस्टेशनरी चार्ज जेनरेट एक स्थिर चार्ज इस्थिर मतल्ब एक जगा रठा होगा इलेक्टिक फिल्ड जेनरेट करता है पर अगले लेक्टिर में देखेंगे कि बाइवक सेवर्ड लोग क्या होता है बायोक्स आवर लोग, तो इतलाब एक तार में करण भेजेंगे, तो उसमें कितना मैटेटीफ जनेरेट होगा, एट सम दिस्टैंस आप तो इसको नॉर्ट लेजे, हाँ, इंडक्शन नहीं, इसमें इंडक्शन को इवक्त नहीं, आप कह सकते हैं आपर, वो बताएंगें हो, तो इसको नॉर्ट परिये भी नाय रक्षे शुरू करता है, और रहा